नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Ultimate knowledge पर। दोस्तों, आप सब लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि ऐसा कहा जाता है कि जो जन्म लेता है उसे एक ना एक दिन मरना ज़रूर पड़ता है। लेकिन अपनी आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे दुनिया के उन पांच लोगों के बारे में जिनके बारे में ऐसा दावा किया जाता है कि ये पांच लोग आज भी दुनिया में जीवित हैं, लेकिन वो कहाँ है इसके बारे में कोई भी नहीं जानता। तो आइए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो। नंबर एक, दी जूइस मैन। दोस्तों, इस व्यक्ति के बारे में ऐसा कहा जाता है कि जब ईसा मसीह को फांसी दी जा रही थी तब ये व्यक्ति वहीं पर मौजूद था। ईसा मसीह को फांसी पर चढ़ता हुआ देखिए व्यक्ति जोर जोर से हंसने लगा था, जिसके बाद ईसा मसीह ने इसे चलते रहने का श्राप दिया था, जिसके बाद ये व्यक्ति एक ज़मीन से दूसरी ज़मीन तक सदियों तक भटकता रहा। बहुत से लोगों ने इस बात का दावा किया कि कई सदियों के बीतने के बाद भी इस व्यक्ति को आज भी भटकते हुए देखा गया है। नंबर दो, निकोलस फ्लेमल, जो कि एक फ्रेंच लेखककार थे और इनका जन्म 1340 में हुआ था और इनकी मृत्यु 1418 में हुई थी। लेकिन इनकी मृत्यु के पीछे एक कहानी मानी जाती है। ऐसा कहा जाता है कि इनके पास एक जादुई पत्थर था जिसके कारण से कभी भी इनकी मृत्यु नहीं हो सकती थी। इन्होंने अपनी मृत्यु का नाटक सिर्फ और सिर्फ उस जादुई पत्थर को दुनिया की नज़रों से छुपाने के लिए किया था। कहा जाता है कि ये आज भी जिंदा है और वो जादुई पत्थर आज भी इनके पास मौजूद है। नंबर तीन, एलेक्स च्यू। दोस्तों, ये व्यक्ति इस बात का दावा करता है कि इस व्यक्ति की कभी भी मृत्यु नहीं होगी और इसका कारण ये अपने हाथों में मौजूद अंगूठियों को मानता है। इसका ऐसा कहना है कि इसके हाथों में मौजूद अंगूठियां इसके शरीर के सेल्स को कभी भी नहीं मरने देंगी। साथ ही साथ इसने चाइनीज़ medicine में कुछ बदलाव किए हैं और अपने लिए एक ऐसा लिक्विड तैयार किया है जिसे पीने से ये कभी भी नहीं मरेगा। इसका ऐसा कहना है कि ये लिक्विड इसके शरीर को अमर बनाए रखने में हमेशा इसकी सहायता करेंगे। नंबर चार, दी immortal मॉन्क। 1927 में दार्सी डोजो नामक एक बुद्धिस्ट ने मरने से पहले अपने फॉलोअर्स को ये संदेश दिया कि जब वो मर जाएंगे तो उनके शरीर को सुरक्षित रखा जाए, क्योंकि 75 सालों के बाद वो फिर से जिंदा हो जाएंगे, जिसके बाद वो एक गहरी साधना में चले जाएंगे। उनके मरने के बाद उनके फॉलोअर्स ने उनके शरीर को पूरी तरह से सुरक्षित रखा और साल 2002 में जब उनकी मृत्यु के पूरे 75 वर्ष बीत गए, उसके बाद उनके शरीर को एक टेम्पल में रख दिया। उनके फॉलोअर्स का ऐसा मानना है कि दार्सी डोजो आज भी जिंदा है और गहरी साधना में लीन है। नंबर पाँच, अकिलीज। अकिलीज के बारे में तो आप सब लोग बहुत अच्छे से जानते ही होंगे, जो कि दुनिया भर में एक ग्रीक हीरो के तौर पर जाना जाता है। अकिलीज के बारे में ऐसी दंत कथाएं मशहूर है कि जब अकिलीज बच्चा था तब उसे एक ऐसी नदी में नहलाया गया था जिस कारण से वो अमर हो गया था, सिवाय उसकी एड़ियों को छोड़ करके, क्योंकि उसे उल्टा करके एड़ियां पकड़ करके नहलाया गया था, जिस कारण से नदी का पानी उसकी एड़ियों को टच नहीं कर पाया था। इसी कारण से ट्रोजन वॉर में एड़ियों पर जहरीला तीर लगने के कारण अकिलीज की मौत हो गई थी। दोस्तों, वीडियो बनाने में पूरा दिन लगता है और इसे लाइक और शेयर करने में सिर्फ एक सेकंड। क्या इस वीडियो को आपका एक लाइक और एक शेयर मिल सकता है?